यह अंवरिवरिवन गुरु खास्टिताश इनिवर्सेटी और गुरुग खास्टिताश विश्व विद्द्धालह बिलाश्पूर का जो अदमिशन प्रोसेस है पॉर डिवगे टिस्क्री और फूरा देखने के सबसे पहले आप लोग देख सकतो यहां पे गुरु घाशिदा विश्व भी दले असेंट्र एंट्री जो लाटरल एंट्री है आज वेल एंटेक पर अब देख की बात करें तो स्टार्टिंग डेट है इसका 12 जून 2023 से लेकर लांस्ट आप्लिकेशन इस एटीन सेवें और 18 जूलाई 2023 ओके अभी हम लोग बात करेंगे कि कि M farm and B farm lateral entry के में seats कितने है कौन-कौन से subjects है eligibility क्या है age limit क्या है and all the other details ठीक है तो सबसे पहले admission notice है यह course की बात करते है सबसे पहले तो यहाँ पर M pharmacy का जो courses है M farm in समय यहां कोज़ाएगार्या थापको सब्सक्राइब के पलेंगे और यहां तोientesित्ष आ फिरपते पर्सें आप गौन ऐतेनर को प्यूं Do लाम के थो यहां पर आडमिशन होता है फॉर दर नॉन जी पाट स्टुटेंस ठीक है बिलोव सेवें ट्वेंटी सेवें इन रोल्स यह एज लिमिट है यहां का और भी फार्म थार्ड सेम लेटरल एंट्री इसके लिए डी फार्म विट फॉर्स्ट क्लास सब का होना चाहिए अब फीज की बात करें तो जैसे कि आपे अब देख सकते हैं जी पाट क्वालिफाइट का जो फीज है 27,700 और उसके बाद सेकेंड थर्ड सेम पे 25,000 और सम्थिंग 25,900 26,450 ऐसे ऐसे चलता रहेगा इस इस देख स्ट्रॉक्चर और नॉन जी पैट कांडिटेट्स इस एडमिशन जो होगा विल बीड़न ऑन बेसस ऑफ मैरिट लिस्ट अप विश्विद दलय एंटरल्स टेस्ट जिसको वेट बोलते हैं 2023 जो की ऑनलाइन और ऑफ्लाइन बोथ हो सकते हैं जैसे सीचुएशन होगा उसे साब से ऑनलाइन भी हो सकते हैं और जो अगर ऑफ्ल सबस्ते हैं उसके बाद उससे उसके उपर डिपेंड करेगा यह नॉन जीपैट को कितने सीट्स मिलेंगे ठीक है नॉन जीपैट काडिडेट विल नॉट बी इंटाइटल फोर एनी स्टाइपेंट और स्कॉलर्शिप जीपैट को तरफ से गॉर्मेंट और कॉम्पेरेट स्कॉलर्शिप मिलेगा फिलोसिप जो मिलते हैं ठीक है तो कि आवे एसीटी नहीं देगा तो PCI भी दे सकता है और इन दाट केस इस यूजी सी अप्रोप सो यूजी से भी मिल सकता है जैसे कि लास्ट यार बीवी में मिला था तो यह हो सकता है फिलाल तो कॉम्पेरेट आपको आपका स्कॉलर्शिप दे देगा से लिवस्ट जो होगा एक्जाम के लिए वो जीपाट का ही से लिवस्ट फॉलो किया जाए कि यहां पे 100 mcq और एक्जाम विल भी टू आवर्स अब यहां पे जो एपलाई प्रोसेस का एपलाई प्रोसेस ओफलाइन मोड पे होते ठीक है 500 rupees है for general EWS and OBC and 300 है for the SC, ST and PWD candidates आपको यह payment करना होगा online mode पे और यह online mode पे payment करने के बाद आपको application form को fill करना होगा with proof of deposition of the application fees should be reached to the head department of pharmacy जैसे कि आप यहां पे दिख सकते to the head of the department यह पूरा जो है इस address के आपको last date से पहले application form को send करना है ठीक है with the online payment fees अब कौन-कौन से documents record है यहाँ पर जैसे कि आप यहाँ देख सकते है online receipt for the GGB website जो आपको payment करना है इसका payment का receipt GPAD scorecard conducted by AICT 10th 12th D farm और B farm PG mark sheet अगर PhD के लिए है तो PC CC car certificate income certificate for the OBC candidates अगर आपके पास gap है तो gap certificate migration certificate is very much important अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर दो टाइप का form है जो जो सेकेंड वाला option पर आपको दीख रहा है यहाँ पर जो सेकेंड वाला option पर दीख रहा है यह form जो है यह जीपाट qualified candidates के इसाब से अगर आपको फिल आप कर रहे हो as a GPAD qualified तो आपको इस वाले form को download करना है आज वेले अगर आपका भी फार्म लाटरल एंट्री है तो और चेंट्री ठीक है अब इसको पूरा देवली फिल करना है जो ऑफिस उसके लिए उसको छोड़कर पूरा आप लोग फिल करोगे फोटो आपिस करोगे जो डिटेल से जैसे जीया है सारकुछ फिल करोगे declaration दोगे handwriting जो running handwriting है मतलब जो आपका running hand है उसके handwriting होगा मतलब अगर आ अगर अब लेफ्ट ही हो तो लेफ्ट है अगर अगर राइट ही हो तो राइट है यह डिवली फिल्ट अप्रिकेशन फॉर्म और विद ओल दा अधर डिटेल्स आपको फीस रिस्ट के साथ सेंड करना है जो आड्रेस वहां पर दिया है इस अगर आपको इसके बार में कुछ और डिटल में जानना होगा तो आप इसके नीचे कॉमेंट कर दोगे तो मैं आपको कॉमेंट पर रिप्लाइ दीते हूँ है ठीक है अगर आप कुछे कॉंड़क करना चाते है तो इंस्टाग्राम का आईडी दिया है आप लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या पिर वाटसप पर मैसेज कर सिथे हैं तांक यू सो मच एंडों फोगर सब्सक्राइब चानल